Good morning forthcoming engineers, कैसे हैं आप लोग बच्चों? तीस दिन रह गए जेईई मेंस के अंदर। अब ऐसा लगता होगा, मन में बातें चल रही होगी, इस समय क्या पढ़ें, कैसे रिवीजन करें, रूटीन क्या लेके चलें, या फिर कुल मिला के ऐसा क्या करें कि ये तीस दिन मस्ती से निकल जाएं, मालूम नहीं पड़े और हम जेईई मेंस एग्जाम दे के आ जाएं, उसे क्रैक करके आ जाएं, ब्रेक करके आ जाएं और हमारा जेईई एडवांस का जो हॉल टिकट है या उसका एडमिट कार्ड है वो तैयारी के लिए मिल जाए। इसलिए बच्चों प्यार से ध्यान से बात समझना। सबसे पहली बात, पढ़ाई के हिसाब से अब कुछ नया नहीं पढ़ना है, क्योंकि टाइम रिवीजन का है और रिवीजन का मतलब जिसको आप पहले पढ़ चुके हो उसी को देखना होता है। इसलिए अभी कुछ नया नहीं पढ़ना है। लेकिन एक बात पक्की है, एनसीईआरटी के पीछे पढ़ना है, उसको ढंग से पढ़ना भी है। कोई आपको टीचर मना करे तो भी मत मानना, क्योंकि एग्जाम आपको देना, उनको नहीं। और स्पेशली केमिस्ट्री में तो लाइन टू लाइन एनसीईआरटी से आती है, इसलिए केमिस्ट्री में तो एनसीईआरटी को बिल्कुल टेक्स्ट बुक मान के पढ़ना। मैं तो इतना कह रहा हूँ <clears throat> कि आपके लिए जो एग्जाम कंडक्ट कर रही है एनटीए बॉडी, वो किसकी है? सीबीएसई की। और एनसीईआरटी बुक किसकी है? सीबीएसई की प्रेस्क्राइब बुक है। इसलिए आपको एनसीईआरटी को ढंग से पढ़ना है। कोई भी बोर्ड का बच्चा हो, आज हर के अंदर कंटेंट एनसीईआरटी का ही एक तरह से, ऊपर स्टेट बोर्ड का नाम कुछ भी हो, इसलिए केमिस्ट्री में इसको ढंग से करना। फिजिक्स में इसके लिए आप समरी को, पॉइंट्स टू पॉन्डर को पढ़ सकते हैं, जो ब्लू बॉक्स में इंफॉर्मेशन होती है उसको देख सकते हैं, आप केवल क्वेश्चन सॉल्व एग्जाम्पल देख सकते हैं, बाकी को ज़्यादा देखने की जरूरत नहीं है। और मैथ्स में बिल्कुल आवश्यकता ही नहीं है। लेकिन केमिस्ट्री में इसको ध्यान से करना। जो बच्चे अभी से एनसीईआरटी लेके चल रहे हैं वो समझदारी करके चल रहे हैं, जिसने नहीं देखा वो जरूर देख लेना। तो पहली बात तो हुई, एनसीईआरटी को बिल्कुल आपको केमिस्ट्री के लिए टिप्स पे लाके रखना है। आप देखना पेपर लगभग उससे बनता है। अब आती दूसरी बात, इस समय लगता है कोई टॉपिक के सब्जेक्ट में कोई चैप्टर कमजोर है तो विश्वास डगमगाता है। इसलिए एक बेस्ट तरीका है, इतिहास क्या बोलता है, यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कैसे आते हैं। तो आप आराम से उसमें जिस भी सब्जेक्ट में, जिस चैप्टर में आपको लग रहा है कि यार ये थोड़ा सा डरावना लग रहा है, विश्वास डगमगा रहा है, तो उसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देख लीजिए, अपने आप का शक दूर हो जाएगा, आपस से निडर हो जाएंगे। और थोड़ा सा लगे तो एनसीईआरटी के लिए उस चैप्टर को देख लीजिए। तो ये तो हो गया सबसे पहले वो जो आपको इस समय ध्यान से देखना है, ताकि आपका विश्वास हमेशा अंदर से बना रहे। और कहते हैं ना, आत्मविश्वास अगर उड़ान भरता है तो इंसान सोच से भी ज़्यादा कर जाता है। अब आती दूसरी बात, <clears throat> रिवीजन। तो रिवीजन में इस समय आपको क्वेश्चंस करके अपने को चेक करना है। और क्वेश्चंस करने का भी कौन सा टाइम, जैसे मान लो आप एग्जाम दे रहे हो जेईई मेंस का, आपको मालूम है पैटर्न के हिसाब से दो सेशन इस बार हो रहे हैं। फर्स्ट सेशन का रिवाइज शेड्यूल आ चुका है और उसमें आपके हर बार दो शिफ्ट है, एक सुबह नौ से बारह और शाम को तीन से छः। तो जनरली तीन से छः जो टाइम है, तीन से छः का टाइम है, उसमें हल्की से आलस रहता है, सबको दोपहर में आलस आते हैं, इसलिए आपको नहीं मालूम आपको किस शिफ्ट के अंदर एग्जाम देना है। इसलिए आप अपने लिए तीन से छः के अंदर थोड़ा सा प्रैक्टिस ज़्यादा करना, क्योंकि जो नौ से बारह का टाइम है ना, उसमें तो सब लोग अलर्ट रहते हैं, एक्टिव रहते हैं, एक्टिव मूड रहता है। तो ऑटोमेटिक आपको लग जाएगा कि हमारे लिए जो एग्जाम का टाइम नौ से बारह या तीन से छः है, हमें दोनों में एक्टिव मोड में रहना है, ताकि अपन अपनी कैपेसिटी के हिसाब से बेस्ट एफिशिएंसी दे सकें। इसके लिए आप आराम से मॉक टेस्ट पेपर की प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन मान के चलना जेईई मेंस का एग्जाम दे रहे हो, मतलब बिल्कुल वही एनवायरनमेंट अपने वहां पर घर पे जहां भी दे रहे हो वो डेवलप करना। जैसे आप जेईई मेंस एग्जाम के बीच में तीन घंटे के अंदर वॉशरूम के लिए नहीं जाएंगे, तो वहां भी ध्यान रखना कि बीच में वॉशरूम के लिए नहीं उठना है। तो पहले से अपने को उन चीज़ों से फ्री करके बैठो, ताकि एक बिल्कुल तीन घंटे की सिटिंग की प्रैक्टिस आपकी हो जाए और अपने आप ही आपका एक टाइम शेड्यूल बन जाएगा। और टाइम शेड्यूल प्लानिंग के साथ अगर हम चलते हैं तो हमेशा विश्वास हमारे साथ साथ रहता है। तो ये आपको मॉक टेस्टेड पेपर की प्रैक्टिस तीन से छः में ज़्यादा करनी है। नौ से बारह भी अगर आपको मिलता तो कर लीजिए, लेकिन डेली आपको तीन से छः तो प्रैक्टिस करनी चाहिए। अब आती बात हमारे लिए जो पुरानी गलती है उनका विशेष ध्यान रखना है। जितनी भी आपको रिहर्सल की प्रैक्टिस करनी थी सब कर ली, जैसे तीस दिन रह गए ना, अब तो मान के चलो हर दिन कोई नई गलती मालूम पड़ जाए तो उसके पीछे कमिटमेंट करो, वापस हमको फाइनल डे जेईई मेंस जो भी आपका डेट के हिसाब से शिफ्ट होगी उसमें रिपीट नहीं करना है। इसलिए रिवीजन के हिसाब से सबसे अच्छा रिवीजन है पुरानी गलतियों का रिवीजन। तो एक तो जब भी कोई मॉक टेस्ट पेपर देने बैठो तो एक बार पुरानी गलतियों का रिवीजन करो, उसके बाद टेस्ट पेपर को स्टार्ट करो। और जब टेस्ट पेपर हो जाए तो पहले इसको जेईई मेंस मान के आपने दिया है तो उसका ढंग से पोस्टमार्टम करो। शब्द थोड़ा ओछा है लेकिन इसमें हमको बारीकी से उसका एनालिसिस करना है ताकि कोई चीज पर्दे में ना रह जाए। पूरा ढंग से पोस्टमार्टम करो, हर सब्जेक्ट में कोई भी क्वेश्चन आपका किस कारण से गलत हुआ है, आते हुए टॉपिक का क्वेश्चन क्यों गलत हो रहा है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये सबसे बड़ा मराल होता है। सिली मिस्टेक से जो क्वेश्चन गलत होते हैं वहां सबसे ज्यादा पश्चाताप होता है और सबसे अधिक नासूर वही है और वहीं सबसे ज्यादा हमारा कसूर होता है, वही हमारा सबसे ज्यादा नुकसान होता है। इसलिए हर मॉक टेस्ट पेपर में जो भी सब्जेक्ट में क्वेश्चन किस कारण से गलत हुआ है उसका पूरा पोस्टमार्टम करके मालूम कर लो। कोई पुरानी गलती तो उसके लिए वापस अलर्ट हो जाओ, और कोई नई गलती हो गई तो मान लो खजाना और बढ़ गया, अच्छा वो फाइनल डे से पहले मालूम पड़ गया और उसको नोट कर लो और अगले मॉक टेस्ट पेपर में फिर उसको ढंग से देने जाओ।
ये आपका रोज का रोज अगर आप ऐसे मॉक टेस्ट पेपर में गलतियों के कमिटमेंट के साथ पहले उसको ढंग से एक्सेप्ट करा और उसके लिए कमिटमेंट किया सुधार के जुनून का, और अगला अगर आप मॉक टेस्ट पेपर देंगे, जेईई मेंस मानते हुए देंगे, तो पक्की बात है रिजल्ट में सुधार होगा। हर दिन आपके इस सुधार से आपका विश्वास और बढ़ता जाएगा। समय कैसे निकलेगा मालूम ही नहीं पड़ेगा। अब आता जो आपका पैटर्न है उसमें आपको मालूम है हर सब्जेक्ट में सेक्शन ए सेक्शन बी है। आपको मालूम है, हल्का सा रिकॉल करा रहा हूं, लेकिन जहां सेक्शन ए है उसमें आपके सिंगल आंसर बेस्ड आपके सेक्शन में 20 क्वेश्चंस हैं जहां कोई चॉइस नहीं है, और सेक्शन बी में आपके न्यूमेरिकल बेस्ड वैल्यू पर क्वेश्चन है जहां पर आपको जो भी आंसर आएगा उसको आपको नियरेस्ट इंटीजर में राउंड ऑफ करना होगा, लेकिन वहां पे आपके पास चॉइस है, आपके पास 10 क्वेश्चन, उसमें आपको 5 करने हैं। तो आपके अपने जिस टॉपिक में हर को अपना मिरर मालूम होता है, कॉन्फिडेंस ज़्यादा है, कमांडेबल है, ज़्यादा इंटरेस्ट आता है, उन क्वेश्चंस के हिसाब से अपने उन चैप्टर के क्वेश्चंस को पहले छांट लो और उन्हें करो, क्योंकि आपको कोई से 5 करने हैं। आपने ज़्यादा कर लिए तो पूरे चेक नहीं होंगे, फर्स्ट 5 ही आपके चेक किए जाएंगे, इसका ध्यान रखना। इसलिए जो आपके चॉइस सेक्शन में 10 क्वेश्चंस हैं उसमें हमेशा आप उनको छांट के कर सकते हो। और कभी आपको ऐसा लगे हम पढ़ते हुए करते जा रहे हैं तो आपको लग रहा है कि यार किसी क्वेश्चन में आपको करने में आपने आंसर निकाल तो लिया लेकिन कंफ्यूजिंग है, तो आप किसी और क्वेश्चन को ट्राई भी कर सकते हो। लेकिन जब आप कंक्लूड करो तो आपको जो अपने बेस्ट 5 लग रहे हैं उन्हीं को फाइनल छोड़ना, क्योंकि आपके चेक 5 ही होंगे। बच्चों इसका पूरा ध्यान रखना। तो ये अभी आपका सिंपल सा एक तरीका चलेगा, रोज आपको लगेगा एक जेईई मेंस का एग्जाम दे रहे हो और आप हैबिचुअल हो जाओगे, और आप जिस चीज़ के हैबिचुअल हो जाते हो उसमें कभी बाद में फियर फैक्टर नहीं आता। और फिर टेस्ट से पहले आप आराम से मस्ती से जो आपने अपने को रोज जेईई मेंस के लिए दिया है, बोले आज यहाँ दे रहे थे कल वहाँ जाके देना है, यहाँ भी हमको परफेक्शन मिल गया है तो वहाँ भी उस एग्जाम को क्रैक करके आएंगे, ब्रेक करके आएंगे। कई बच्चों ने मेरे को इसमें लिखा है कि सर एग्जाम तक साथ देना। बच्चों मैं तो एग्जाम तक साथ दूंगा क्या, मैं तो आपको कॉलेज तक का साथ दूंगा। अभी जैसे नीट के हिसाब से लास्ट अभी हाल कल 24 के हिसाब से काउंसलिंग चल रही है, लास्ट काउंसलिंग चल रही है, तो मैंने बच्चों से कहा था आओ बच्चों चलें, आईआईटी कॉलेज चलें, एनआईटी कॉलेज चलें, मेडिकल कॉलेज चलें, एम्स चलें, कईयों से मिलने चलें और कईयों को साथ लेके चलें। तो मेरा सिलसिला तो चलता रहेगा। मैं देखता हूँ कुछ बच्चे इसके अंदर जुड़ते हैं और बाद में लगता है खत्म हो गया क्या मतलब, और हट जाते हैं। भाई अच्छा नहीं लगता। थोड़ा सा कोई भी विश्वास से, दिल से, मन से जुड़ो, जुड़ना है तो साथ साथ चलो। थोड़ा सा कभी भी किसी चीज के अंदर हम किसी को भी अगर डिस्कनेक्ट करते हैं तो अच्छा नहीं लगता। मैं कह रहा हूं भले सब डिस्कनेक्ट कर दो मेरे को, लेकिन जो भी एक बार कनेक्ट करो, फॉलो करो, तो बाद में अनफॉलो मत करो। थोड़ा अजीब सा लगता है, आप अपने पे लेके देखो। इसलिए अपन इस सिलसिले को साथ लेके चलेंगे बच्चों। थोड़ी गर्मी अब दस्तक दे रही है, अभी तो मौसम ऐसा है सर्दी पूरी गई नहीं और गर्मी एकदम आई नहीं, इसलिए थोड़ा खतरेदार मौसम होता है। इसलिए अपने स्वास्थ्य का पूरा ध्यान रखना। और गर्मी चालू हो गई है तो थोड़ा लिक्विड के हिसाब से ज़्यादा ध्यान रखना।
पानी अच्छा खूब पीना, जूस तरह के जो आपके घर में बनते हैं वो पीना, और पूरा प्रॉपर ध्यान रखना कि रात को हमेशा लाइट फूड लेके चलो। सुबह आप अपने लंच में हैवी फूड कर सकते हो, ब्रेकफास्ट और हैवी कर सकते हो। और क्योंकि लंच अपन ज़्यादा हैवी इसलिए नहीं करें क्योंकि दोपहर में तीन से छः हमको मॉक टेस्ट पेपर देना है, जेईई मेंस की प्रैक्टिस की तरह करना है, इसलिए हम दिन का भोजन थोड़ा सा नॉर्मल रखें, रात को बहुत हल्का रखें और ब्रेकफास्ट हमेशा हैवी करें। जब आप ब्रेकफास्ट हैवी करेंगे तो उस दिन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके लिए एनर्जी बहुत ज़रूरी है। तो इन बातों का ध्यान रखते हुए बच्चों आगे चलते रहे मस्ती से। जिन बच्चों ने अभी तक मुझको सब्सक्राइब नहीं किया है, फॉलो नहीं किया है, अगर दिल से मन से करना चाहें, विश्वास से करना चाहे तो करें। मैं आपका हाथ और साथ तब तक नहीं छोड़ूंगा जब तक आपके अपने जो भी आपने अपना कॉलेज सोचा है और जिस तरह की आपकी क्षमता है उसके हिसाब से अपने आप अपनी एफिशिएंसी एग्जाम दे के नहीं आ जाते और आपके हाथ में अपने उस कॉलेज का ज्वाइनिंग लेटर नहीं आ जाता, कॉलिंग नहीं आ जाती, तब तक मैं आपका हाथ और साथ नहीं छोड़ूंगा। यह अपन सफर बच्चों करते रहेंगे। पैटर्न आपको मालूम है, अभी अपने पास सेशन वन के हिसाब से रिवाइज शेड्यूल आ चुका है, आपको मालूम है उसकी डेट क्या क्या है, 21 अप्रैल, 24 अप्रैल, 25 अप्रैल, 29 अप्रैल और मई में 1 और 4 मई। सेशन टू का रिवाइज नहीं आया है। कई बच्चे सोच रहे हैं कि पहले ये सेशन वन था 16 से 21, अभी आगे खिसक के 21 के हिसाब से 4 मई तक पहुंच गया, तो शायद आपका सेकंड सेशन जिसकी डेट आपको मालूम है 24, 25, 26, 27, 28, 29 मई है, अभी तक जो डिसाइडेड है, शायद ये भी आगे खिसक जाएगा। ऐसा नहीं होगा, इस मुगालते में मत रहना, क्योंकि आपके लिए डेट जेईई एडवांस की 3 जुलाई आ चुकी है और वो फिक्स हो चुका है। और जेईई एडवांस के हिसाब से हम जो आगे का टाइम देखते हैं, जब जेईई के हिसाब से मेंस का रिजल्ट ऑल इंडिया का डिक्लेयर हो जाए और उसके बाद आपका आगे का जो सेशन चलता है, तो उसके हिसाब से आपका 15 जून के बाद से जेईई एडवांस का ट्रैक चालू हो जाता है। इसलिए मुझे बहुत कम लग रहा है कि सेशन टू कुछ इसमें चेंज होगा, इसलिए बच्चों मान के चलना कि वही टाइम रहेगा सेशन टू का। आपके पास इस बार दो अटेम्प्ट हैं, सेशन टू का टाइम वही मान के चलना। सेशन आपका वन थोड़ा सा आगे बढ़ा है, अब वो आपका 21 अप्रैल से लेके 4 मई तक चला गया है, बीच में कुछ गैप भी है और इसके पीछे कारण है बोर्ड एग्जाम के अंदर कुछ डेटेस का हल्का सा एक्सटेंड हुई है, इसलिए ऐसा हुआ है। लेकिन इस मुगालते मत रहना कि हमारा सेशन टू भी आगे खिसक जाएगा, क्योंकि आपका जेईई एडवांस फिक्स हो चुका है। तो बस अपने को आज फिक्स कर लो कि जेईई मेंस के हिसाब से इस ट्रैक पर आप ऐसे चलोगे कि जब दे के आओगे तो पीछे आपके पास कॉल आएगा कि जेईई एडवांस का एडमिट कार्ड आपका तैयार होने के लिए स्टार्ट हो चुका है। तो इस विश्वास के साथ अपन आगे बढ़ते हैं बच्चों, अपना पूरा ध्यान रखना, स्वास्थ्य के हिसाब से थोड़ा अलर्ट रहना और रोज मस्ती से जब रात को सोने जाओ तो एक फुल सेटिस्फेक्शन के साथ, अब बढ़िया आज का दिन अच्छा निकाला, मॉक टेस्ट पेपर की प्रैक्टिस कर ली, और जब सुबह उठो तो एक, एक एनर्जी के साथ सब थकान दूर हो गई, एक अच्छी मुस्कान के साथ सब तरह की थकान दूर होने के बाद एक नई प्लानिंग के साथ फिर आज का दिन अपने जेईई मेंस के लिए बेस्ट करना है। आज फिर एक जेईई मेंस देना है और उसमें होना चाहिए डिटर्मिनेशन।
तो good night with satisfaction and good morning with determination. इस तरह से चलो और अपना विश्वास लेके चलो, तो पक्की बात है आप इस समय अगले साल अपने अपने कुछ न कुछ करियर कॉलेज के अंदर पढ़ाई कर रहे होंगे। Okay, do your best, give your best, wish you all the best, विजयी भव।